Hello friends, welcome back to mesaheli channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ लड्डू की recipe. तो ये कोई सिंपल साधारण बेसन का या बूंदी का लड्डू नहीं है फ्रेंड्स। लड्डू में ज़रूर कुछ तो बात है, तभी तो मैं इसका वीडियो बना के आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, वीडियो पूरा देखिएगा। जैसा आप देख पा रहे हैं, एकदम लड्डू जूसी है, अंदर तक एकदम सॉफ्ट है, बहुत ही अच्छा लड्डू बनके हमारा तैयार हुआ है। तो चलिए फ्रेंड्स, देख लिया जाए कि इस लड्डू को बनाने में क्या-क्या सामग्री चाहिए। तो सबसे पहले यहाँ पर पैन चढ़ा दी हूँ और पैन में सबसे पहले ये जो खरबूजे का बीज होता है जो कि मिठाइयों में डाला जाता है, उसे पहले रोस्ट कर ले रही हूँ। तो इसे थोड़ा ही देर आप रोस्ट कीजिएगा कि इसमें से चट-चट का आवाज़ आने लगेगा, जैसे कि ये फूटने लगता है, पफ करने लगता है। बस इतना ही देर इसे भूनना है। देख पा रहे हैं फ्रेंड्स, अब इसे निकाल लूँगी दूसरे बर्तन में। ज़्यादा नहीं भूनिएगा, नहीं तो इसमें कड़वापन आ जाएगा। अभी उसी पैन में, सेम पैन में ले ली हूँ यहाँ पर एक कप चीनी। तो इसी कप का मेज़रमेंट करके मैं इस मिठाई को बनाने वाली हूँ। आप किसी भी कप या कटोरा का सही माप कर लीजिएगा। पैन बहुत गर्म था तो उसमें पहले थोड़ा सा पानी डाल दी हूँ, जिससे चीनी हमारा जले नहीं। और जिस कप से चीनी डाली हूँ उसी कप से एक कप पानी डाली हूँ चीनी में। तो फ्रेंड, सबसे पहले चाशनी तैयार कर लेना है, क्योंकि बाद में समय नहीं मिलता और चाशनी हमें बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं चाहिए। वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा फ्रेंड्स। साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी क्लिक ज़रूर कर लीजिएगा। हर रोज़ आपके लिए एक नई नई सी recipe की वीडियो लेके आती रहूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, इसमें डाल दी हूँ मिठाई वाला कलर, फूड कलर, जो कि मिठाइयों में डाला जाता है, तभी तो लड्डू देखने में अच्छा लगेगा। जो recipe देखने में अच्छा लगेगा वो खाने में तो अच्छा होगा ही होगा। अब चीनी को अच्छे से पकाना है तो इसमें कोई भी एक तार दो तार नहीं करना है, इतना पकाना है। देख पा रहे हैं कलर, इसके लिए मैं आपको इससे दिखा रही हूँ। कलची से कलर पता ही नहीं चल रहा था कि कितना डाला गया है, इसमें थोड़ा सा डाली हूँ। और एक पीला कलर का होता है, एक इस कलर का होता है, तो आपके पास जो कलर है आप डाल लीजिएगा। और अच्छे से चलाते हुए चाशनी चीनी को थोड़ा सा आप हल्का सा जब इस तरीके से आप टच करेंगे ना तो ये लगेगा ना जैसे तेल है, शहद है, शहद से भी थोड़ा कम तेल के जैसा ऐसा लगेगा चिप चिप। बस इतना ही चाशनी को पकाना है। तो एक अच्छा सा उबाल आने दे रही हूँ चाशनी में। तो देखिए फ्रेंड्स, चाशनी हमारा यहाँ पर बन के तैयार हो चुका है। अब क्या करना है, इसमें ढक्कन लगा के इसे साइड में रख देना है, जिससे ये गर्म ही रहेगा, बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं चाहिए। तो फ्रेंड्स, लड्डू बनाने का मेन सामान है वो है suji. आज suji से ही लड्डू बनने वाला है और पता ही नहीं चलेगा कि ये suji से बना हुआ लड्डू है। तो फ्रेंड्स, उसी कप से मैं एक कप suji ली हूँ और suji में एक कप पानी डाली हूँ। तो सारे चीज़ इसी कप से नाप के दी हूँ। इससे क्या होता है कि बहुत अच्छा परफेक्ट आपका मिठाई बन के तैयार होगा। आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो कोई भी कप या कटोरा से दो बार ले लें, दो बार suji, दो बार पानी, इस तरीके से करके आप ले लें।
और suji को अच्छे से मिक्स कर देना है पानी में और इसे छोड़ देना है कम से कम 10 मिनट के लिए फूलने के लिए। तो चाहे तो आप ये काम पहले भी कर सकते हैं, जैसे कि चाशनी बनाने से पहले भी आप इसे फूलने के लिए रख सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड, जब suji अच्छे से फूल गया है तो इसे इस तरीके से मथते हुए अच्छे से सॉफ्ट कर लेना है। बहुत ही अच्छा से ये suji सॉफ्ट हो जाता है और पानी का मात्रा एकदम सही रहता है, बिल्कुल भी ये गीला नहीं होता है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमारा suji बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब यहाँ पर कढ़ाई में डाल दी हूँ तेल या घी, जो आप जिसमें बनाना चाहते हैं वो डाल दीजिए। और ये गर्म हो चुका है, मीडियम हीट करना, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है। देखिए फ्रेंड्स, suji भी हमारा बहुत अच्छे से तैयार हो चुका है। अब इसमें एकदम छोटा छोटा सा हमें पकौड़ियाँ बना लेना, एकदम छोटा छोटा सा देख पा रहे हैं, जिससे कि अंदर तक ये suji का पकौड़ी जो है अंदर तक पके और इसका कलर भी बहुत ज़्यादा चेंज नहीं होना चाहिए, बस हल्का सा गुलाबी हो इतना तक इसे फ्राई कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से मैं छोटा छोटा पकौड़ी डाल दे रही हूँ कढ़ाई में। एक बार में जितना आएगा और जो बचेगा फिर वापस से दोबारा बार में इस तरीके से करके और इसे अच्छे से डीप फ्राई कर लेना है, दोनों तरफ से अलट पलट करते हुए। वीडियो को लाइक नहीं किया फ्रेंड तो लाइक कर दें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लें और साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी क्लिक कर लें। और आपको ये recipe जो जब आप बनाएंगे तभी आप समझ पाएंगे कि recipe में आखिर मज़ा क्या है, इसमें स्वाद क्या है। तो देखिए पकौड़ी अच्छे से सिक चुका है और इसे फिर से थोड़ा सा तेल में डाल के बाद में सेक लूँगी, क्योंकि पकौड़ी का कलर थोड़ा हल्का सा चेंज चाहिए। जैसा कि ये पकौड़ी का कलर है ना, बिल्कुल वैसा ही आपको करना है, जिससे अंदर तक ये कच्चा ना रहे। इस बात का आपको ध्यान देना है। तो अच्छे से आप फ्राई कर लीजिएगा। तो सारे पकौड़ियाँ बन के हमारे तैयार हो गए हैं suji का। और इसे ठंडा कर ली हूँ। तो ठंडा करने के बाद इसे छोटा छोटा टुकड़ा में तोड़ लेना है। तो चलिए फ्रेंड्स, सारे पकौड़ी को तोड़ के इसी तरीके से रख लेती हूँ। यकीन मानिए, ये मिठाई को जब आप बना के किसी को देंगे, खिलाएंगे तो वो पता ही नहीं कर पाएंगे कि ये suji से बना हुआ है। बिल्कुल बूंदी के लड्डू के जैसा ही आपका लड्डू बन के तैयार होगा। तो सारे पकौड़ी को तोड़ने के बाद मिक्सर जार में डाल के और अच्छे से इसे दरदरा सा पाउडर बना ली हूँ। देखिए लगता है ना छोटा छोटा बूंदी है। तो देखिए फ्रेंड्स, एक कप suji में हमारा इतना सा बूंदी बनके तैयार हुआ है। अब इसमें डाल देती हूँ ये खरबूजे की बीज और अभी ही इसमें अच्छे से मिक्स कर लेना और साथ ही डाल देती हूँ इलायची का पाउडर। तो बहुत कोई चाशनी के साथ भी इलायची का पाउडर डाल देते हैं और ऐसे भी आप डाल सकते हैं। ऐसे डालने से क्या होता है, बहुत ही इसका ताज़ा ताज़ा सा फ्लेवर आपको लगेगा, क्योंकि आग में तो पका नहीं है तो बहुत अच्छा सा इसका ताज़ा सा फ्लेवर आपको मिलेगा। तो अच्छे से मिक्स कर ली हूँ और देख पा रहे हैं एकदम दानेदार बूंदिया हमारा तैयार हो चुका है। अब देखिए चाशनी भी अभी बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं हुआ, थोड़ा सा गुनगुना है चाशनी हमारा। तो बस ऐसा ही चाशनी चाहिए हमें, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए। इसके लिए पहले चाशनी बना के और तैयार कर ली थी। अब इसमें डाल देना है सारे suji के पाउडर को।
और डालने के बाद इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो आप देख पा रहे होंगे कि अभी ये कितना गीला गीला सा लग रहा है, तो ये बिल्कुल भी नहीं रहेगा। अब क्या करना है फ्रेंड्स, इसमें ढक्कन लगा के इसे छोड़ देना है। इतना देर तक छोड़ना है जब तक कि suji पूरा चाशनी को अच्छे से पी ना ले। तो चलिए इसमें ढक्कन लगा के छोड़ देती हूँ। पाँच से दस मिनट ही, पाँच से सात मिनट ही रहेगा और बढ़िया से suji आपका एकदम चाशनी पी के मस्त हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, पाँच मिनट के बाद इसे खोल के आपको दिखाऊंगे कि कैसा ये बन के आया है। तो पाँच मिनट यहाँ पर हो चुका है फ्रेंड्स, और देखिए बहुत ही अच्छे से चाशनी जो है suji के अंदर समा चुका है और लड्डू बनाने के लिए मिक्सचर जो है बिल्कुल तैयार हो चुका है। देखिए पता लग रहा है आपको कि ये बूंदी का लड्डू नहीं है। तो आज बिना बेसन बिना दाल का ही बूंदी आपको बना के दिखाई हूँ, बूंदी की लड्डू, तो आपको ज़रूर पसंद आएगा फ्रेंड्स। अब इसका क्या करना है, लड्डू बना के तैयार कर लेना है। तो आप अपने पसंद से इसका साइज जितना बड़ा जितना छोटा चाहते हैं बना सकते हैं। तो चलिए मैं लड्डू बना के आपको दिखाती हूँ। तो हाथ में थोड़ा सा आप चिकनाई लगा लें, जिससे कि आपके हाथ में ये लड्डू चिप चिपके नहीं, हल्का सा कुछ चिकना लगा ले, नहीं तो ऐसे भी नहीं चिपकेगा। और देखिए इसका गोल गोल सा लड्डू बना के तैयार कर रही हूँ। कितना प्यारा लग रहा है देखने में, कलर भी बहुत अच्छा आया है। तो सारे लड्डुओं को बना के और तैयार कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स अभी से तो जैसे कि दुर्गा पूजा है, दीपावली है, विश्वकर्मा पूजा, बहुत सारे ऐसा फेस्टिवल तो अभी आना शुरू ही हुए हैं। तो आप तरह तरह का मिठाई घर में ही बना के तैयार करें और अपने परिवार में परिवार को खिलाएं, अपने दोस्तों को खिलाएं। तो देखिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से मैं सारे लड्डू को बना के और तैयार कर लेती हूँ और काफ़ी सॉफ्ट लड्डू हमारा बन के तैयार हुआ है। तो वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को क्लिक कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलती हूँ अगले वीडियो में फिर से एक नई recipe के साथ। Thank you.